नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं और अपना अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, क्यों? अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, पैसा नहीं लगता इस काम का। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं अपना कैंडिड रीजंस आपके साथ शेयर करूंगा कि मैंने कनाडा का सिटीजनशिप क्यों लिया और इंडिया का सिटीजनशिप क्यों गिव अप किया, सरेंडर किया। तो कोई कंट्रोवर्सी नहीं दोस्तों, ये मेरा पर्सनल रीजंस है। हालांकि मैं इतना आदमी, बड़ा आदमी बना भी नहीं कि मेरे लिए कंट्रोवर्सी होगी, बट कहना पड़ता है ना। तो दोस्तों, आज का ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, इसकी शुरुआत हुई थी 2018 में। 2018 का साल था दोस्तों, मैं कैनेडियन सिटीजनशिप के लिए एलिजिबल हो गया था और उस समय आ, मतलब मुझे, मैं प्रॉज एंड कॉन्स सबको ही देखता, मैं भी देख रहा था कि किस में अच्छा रहेगा किस में नहीं। तो वही देखते देखते मैंने ले आ, मतलब सबसे पहले मैं इंडियन सिटीजनशिप का बारे में देखा। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है हमारा भारतीय संविधान, वो ड्यूअल सिटीजनशिप को रिकॉग्नाइज नहीं करता है। मतलब आप दूसरे कंट्री का ले रहे हो तो आपको इंडिया का गिव अप करना पड़ेगा। तो मैंने देखा कि मैं गिव अप करूंगा तो मैं क्या क्या लूज करूंगा। सबसे पहले तो आप पासपोर्ट अपना लूज करते हो, ठीक है। दूसरा है कि आ, बहुत सारे कॉन्सुलर एक्सेस भी आप लूज करते हो। मतलब तब आप भारत के नागरिक नहीं हो, तब किसी देश में आप फंसे हो, किसी मुसीबत में हो, तो भारत की पहली जिम्मेदारी नहीं बनती है आपको बचाने में, आपको मदद पहुंचाने में। उसके बाद होता है दोस्तों कि आ, आपको इंडिया में वोटिंग राइट्स नहीं मिलते हैं, इलेक्शन में आप नहीं स्टैंड कर सकते हो। तो मैंने सोचा कि भाई इलेक्शन में मैंने तो कभी ऐसा किया भी नहीं वहाँ पे, तो चलो कोई फर्क नहीं पड़ता ज़्यादा। उसके बाद दोस्तों आप एग्रीकल्चरल लैंड नहीं परचेज कर सकते, तो भाई मेरे को खेती बाड़ी करने का भी शौक तो है नहीं, तो उसमें मैं क्या करूँगा, नहीं। उसके बाद आप गवर्नमेंट जॉब नहीं कर सकते, तो भाई मैं मेरे एज में गवर्नमेंट जॉब मिलना लगता नहीं, तो इसलिए वो भी मैंने सोचा कि चलो ठीक है। लेकिन साथ ही साथ इंडिया आपको ओसीआई भी देता है, जिसको पहले पीआईओ भी कहते थे, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। तो ओसीआई में बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं आपको, जैसे आपको एनआरआईज के साथ एट पार ट्रीट किया जाता है बहुत सारे मैटर में। जैसे आप बैंक अकाउंट रख सकते हो, फिर आप टैक्स पे कर सकते हो, पैन कार्ड रख सकते हो, आप प्रॉपर्टीज परचेस कर सकते हो एक्सेप्ट एग्रीकल्चरल, आप प्राइवेट जॉब कर सकते हो, बिजनेस कर सकते हो, जितना दिन है उतना मन है उतना रह सकते हो, एजुकेशन ले सकते हो, सब कुछ आपको मैंने एक तरफ से मिल रहा है, राइट। तो मैंने बोला यार जब वो सब जो मैं करता करता हूँ या करने का मन होगा मुझे मिल ही रहा था, क्यों ना उसमें चले जाऊँ, ठीक है। वो मैंने वहां पे करके एक डिसीजन लिया। अब मैं सोचा कि चलो अब कैनेडियन सिटीजनशिप के बेनिफिट्स देखते हैं क्या क्या है। तो सबसे पहले तो मेरे को उन दिनों की बात है, उन दिनों बहुत सारे, अभी तो पैंडेमिक के टाइम में काफ़ी रूल्स चेंज हुए हैं, बट बहुत सारे ऐसे जॉब्स होते थे जो कि सिर्फ सिटीजन कर सकते थे, सिक्योर्ड जॉब जिसको बोलते हैं। तो वो चाहिए वो खुल जाएगा पहला। दूसरा सबसे बड़ा कि रेसिडेंसी रिक्वायरमेंट चली जाएगी, मतलब मैं पासपोर्ट मिल गया फिर दुनिया के किसी भी कोने में पड़ा रहूं कितने भी टाइम के लिए, सिटीजनशिप मेरी नहीं जाएगी, तो क्यों ना ले लेते, लेके बैठ जाते हैं, वो भी ले लिया। उसके बाद अगला आया कि वीज़ा फ्री एक्सेस बहुत देशों का मिल जाएगा। जैसे मैंने Canadian passport लेने के बाद यूएसए कई बार ट्रैवल किया, हर बार कोई दिक्कत नहीं आएगा। हर बार मैंने लैंड बॉर्डर से ही मैं यूएसए घुसा हूँ, फ्लाई करके तो यूएसए अभी तक नहीं गया मैं, तो कोई दिक्कत नहीं आई। उसके बाद मुझे यूरोप का एक्सेस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, आप नेम लीजिए, बहुत कंट्रीज़ का एक्सेस है मुझे वीज़ा फ्री। तो ये मुझे बेनिफिट दिखा, मैंने ले लिया। तो उसके बाद से मैं चल रहा है अभी तक। पासपोर्ट भी उस साल ले लिया था और उस पासपोर्ट पे इंडिया भी ट्रैवल कर चुका हूँ कई बार, कभी कोई दिक्कत नहीं आई बॉर्डर पे, चाहे एंट्री एग्जिट में, सब जगह आराम से। और जब मैं इंडिया जाता भी हूँ तो मेरी शक्ल पे मैं थोड़ी दिखाऊँ कि मैं कि मैं कैनेडियन हूँ, तो लोग तो मुझे अपने भाई समझते हैं, भाई हूँ भी वहाँ पे और ऐसा कुछ नहीं। तो आराम से अपने दोस्तों के बीच में जाकर अपने स्कूल की यादें, कॉलेज की यादें, अभी भी लोगों से बातचीत होते रहती है कभी कभी, सब अच्छे से चलता रहता है। और बस यही है, इस तरह से सब कुछ चल रहा है। तो यही दोस्तों, यही रीज़न थे दोस्तों कि मैंने इंडियन सिटीजनशिप ले ली। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो, नहीं पसंद आए फिर भी लाइक कर देना और अपना सजेशन दे देना, सजेशन फीडबैक तो जरूर देना जैसा भी आपको लगा हो। तो अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाना है, उसको मत छोड़िएगा। Thank you.